Hello Friends, APNA KITCHEN me aapka swagat hai. आज मैं सेहत का खजाना हजारों फायदों वाला सुपर डुपर डिलीशियस Lal Bhaji ki recipe share करने वाली हूँ। और आप इस तरीके से एक बार Lal Bhaji जिनको भी बनाकर खिला देंगे ना, सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे और उंगलियां चाट-चाट करके खाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखिए, अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सुपर डिलीशियस भाजी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 500 ग्राम Lal Bhaji. इसको कहीं पे Lal Bhaji या फिर कहीं पे लाल साग भी बोलते हैं। और ये बिल्कुल चौलाई की तरह दिखती है, लेकिन चौलाई की भाजी जो होती है ग्रीन कलर की होती है और ये लाल होते हैं। तो इसको मैंने पहले अच्छे से साफ़ सुथरा करके और बढ़िया से इनको 3 से 4 पानी धो लिया है। ये देखिए, ये बिल्कुल बढ़िया से क्लीन हो गए हैं। और उसके बाद मैंने इस तरीके से देखिए छोटे-छोटे पीसेज में इनको कट कर लिया है। तो मैं यहाँ पे 500 ग्राम Lal Bhaji ली हूँ, लेकिन आप अपने ज़रूरत के हिसाब से भाजी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो। अब चूल्हे पर चढ़ा देंगे कढ़ाई, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तो इसमें तेल हमें कम ही डालना है क्योंकि भाजी को हमें एकदम हेल्दी तरीके से बनाना है। तेल गर्म होने पर इसमें डालेंगे आधा चम्मच 5 फोरन यानी 5 साबुत मसालों का मिक्सचर। इसमें मेथी, कलौंजी, अजवाइन, जीरा और सौंफ रहता है। ये किसी भी ग्रोसरी शॉप पे बहुत ही इजीली मिल जाता है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच स्लाइस किया हुआ लहसुन। तो मैं यहाँ पे 5 से 6 लहसुन के कलियों को स्लाइस करके ली हूँ और 3 से 4 कटी हुई हरी मिर्च। अब हम इन तीनों को कुछ सेकंड तक फ्राई कर लेंगे। तो इसमें 5 फोरन का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है और ये हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। ये जैसे ही हल्के से फ्राई हो जाते हैं, इसमें डाल देंगे 2 मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। फ्राई करते समय बार बार चलाते रहेंगे जिससे कि प्याज चारों तरफ बढ़िया से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज का कलर चेंज हो गया है, ये देखिए, देख रहे हैं ना। तो जैसे ही प्याज का कलर इस तरीके से ट्रांसलूसेंट हो जाए तब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हल्दी को कुछ सेकंड तक पका लेंगे ताकि हल्दी का जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। तो तेल पहले से ही बढ़िया से गर्म है तो हल्दी को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कुछ ही सेकंड में ये पक जाते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई Lal Bhaji. तो मैं यहाँ पे सिर्फ पत्तों का इस्तेमाल की हूँ, मतलब जो पत्तों के पास हल्के से डंठल होते हैं उसका थोड़ा सा इस्तेमाल कर ली हूँ और जो मोटे वाले डंठल होते हैं उसका इस्तेमाल मैं इस रेसिपी में नहीं की हूँ। लेकिन आप चाहे तो पत्तों के साथ इनके डंठल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि डंठल इनके बहुत सॉफ्ट होते हैं। इसके पहले मैं एक और वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ Lal Bhaji बनाने का, उसमें मैं पत्ते और डंठल दोनों का इस्तेमाल करके Lal Bhaji बनाना बताई हूँ। आप चाहे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी हूँ, वहाँ से देख सकते हैं। जितने फायदेमंद Lal Bhaji के पत्ते होते हैं उससे कहीं ज़्यादा फायदेमंद इनके डंठल होते हैं। तो मैं इस रेसिपी में सिर्फ पत्तों का इस्तेमाल की हूँ और इसके डंठल का भी मैं वीडियो जल्दी ही अपलोड करूँगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वीडियो देख सकें। तो तड़कों के साथ बढ़िया से Lal Bhaji को मिक्स कर लिए। अब हम इनको ढक करके लो फ्लेम पर 2 मिनट तक पकाएंगे।
तो दो मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स किस तरीके से ये श्रिंक हो गए, मतलब सिकुड़ करके एकदम कम हो गए हैं क्वांटिटी में। पहले कितने थे और अब देखिए कितने कम हो गए हैं।
तो मैं
मैं यहाँ पे एक टिप देना चाहूँगी आपको, अगर आपको भाजी में नमक डालने में प्रॉब्लम होती है, नमक कम या ज़्यादा हो जाते हैं, तो पहले इस तरीके से दो मिनट तक लो फ्लेम पर पका लीजिए, उसके बाद इसमें नमक डालिए।
तो सबसे
सबसे पहले हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैं यहाँ पे एक बड़े साइज़ के टमाटर को इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके ली हूँ। इस लाल भाजी में टमाटर का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक या फिर स्वाद के हिसाब से नमक। तो मैं यहाँ पे 500 ग्राम भाजी का इस्तेमाल की हूँ, तो सिर्फ पत्तों का इस्तेमाल की हूँ, तो आधा छोटा चम्मच नमक एकदम परफेक्ट है। वैसे आप नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं, किसी को नमक कम पसंद होता है और किसी को ज़्यादा। तो सभी को अच्छे से मिला लिए। अब हम इनको ढक करके मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक पकने देंगे। तो दो मिनट हो गए मुझे इनको मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड नमक की वजह से लाल भाजी से कितना पानी रिलीज हुआ है, देख रहे हैं ना। तो इसी पानी से टमाटर और लाल भाजी दोनों बहुत ही बढ़िया एकदम गल करके सॉफ्ट हो जाएंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इनको ढक करके तब तक पकाएंगे जब तक कि लाल भाजी बढ़िया से गल करके सॉफ्ट ना हो जाए। बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि ये चारों तरफ बढ़िया से कुक हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। और ये देखिए फ्रेंड, दो ही मिनट हुए मुझे अभी इनको पकाते हुए और आप देख सकते हैं लाल भाजी और टमाटर बहुत ही बढ़िया से गलना शुरू हो गए हैं। तो बस इनको बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते हुए पकाएंगे और फिर से ढक देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर डिलीशियस और बहुत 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 ही हेल्दी लाल भाजी बन के रेडी है। देखिए बहुत ही डिलीशियस बनी है फ्रेंड्स, यकीन मानिए इस तरीके से एक बार लाल भाजी ज़रूर बना करके देखिएगा, बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा और जिनको भी लाल भाजी नहीं पसंद है वो भी उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे रोटी से खाइए या पराठा से, पूरी से खाइए या दाल चावल के साथ, सबके साथ ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। तो फ्रेंड्स, सेहत का खजाना एक नहीं दो नहीं बल्कि हजारों फायदे वाला लाल साग इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिएगा। ये रेसिपी आपको और आपके फैमिली को बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।